Hello everyone, welcome back to our channel. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, हर बार की तरह आज मैं आपके लिए बहुत ही यूज़फुल टिप्स लेकर आई हूँ, जो कि है मच्छर को लेके। फ्रेंड्स, मच्छर को भगाने के लिए हम तरह तरह की दवाइयाँ मार्केट से ख़रीद के लेकर आते हैं, कॉइल जलाते हैं, बट इन सब के ना बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं और कई लोगों को ना ये सूट भी नहीं करता है। तो चलिए आज हम बनाएंगे एक होम रेमेडी जिससे किसी को कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और सारी चीज़ें आपके किचन में अवेलेबल होती हैं। और सबसे बड़ी बात फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा कारगर भी है। तो आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करना और तब देखना आपके घर से जो मक्खी मच्छर है ना वो बिल्कुल कम हो जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपनी रेमेडी की तरफ। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हमें चाहिए कॉटन। आप कॉटन को थोड़ा ज़्यादा ही क्वांटिटी में ले लीजिए क्योंकि इस कॉटन से ही हम ये वाली रेमेडी रेडी करेंगे। तो मेरे पास वो बंडल वाला कॉटन नहीं था, मेरे पास ये आ, इस तरीके का था, तो मैंने इसे खोल दिया है। खोल के मैं इसको आ, गोल सा फैला लूँगी। तो इसके लिए हमें कोई भी अच्छा सा कॉटन आप ले लीजिए और इस कॉटन में हमें कुछ ऐसी चीज़ें डालनी है जिनसे कि मक्खी मच्छर बिल्कुल भी नहीं आएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें इसमें क्या डालना है वो देख लीजिए। सबसे पहले हमें इसमें ऐड करना है अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा सा हाथों से क्रश करके इसमें डाल दीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स हमें थोड़ा सा लेना है तेज़पत्ता, एक या दो तेज़पत्ता। कोशिश यही करिएगा कि फ्रेश वाला ही हम लें। फ्रेश इन द सेंस आप मतलब बहुत दिनों का रखा हुआ ना यूज़ करें, आप फ्रेश लेकर आएँ, उस पर ज़्यादा अच्छी स्मेल होती है, खुशबू होती है, तो उससे ज़्यादा काम करता है ये वाली रेमेडी। तो इसके लिए हमने एक तेज़पत्ते को कट बारीक तोड़ के डाल दिया है। उसके बाद फ्रेंड्स अगली चीज़ हमें चाहिए लौंग। लौंग आप चार से पाँच ले सकते हैं। इसके साथ हमें चाहिए चार से पाँच काली मिर्च। काली मिर्च और लौंग जो है फ्रेंड्स, ये दोनों की जो स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है ना, उससे जो मक्खी मच्छर या और भी जो कीड़े मकोड़े होते हैं ना, वो बिल्कुल दूर भागते हैं। तो ये वाली जो रेमेडी है ना, इसको आप हफ्ते में डेली भी जला सकते हो। अगर डेली नहीं जला पा रहे हो तो तीन से चार दिन ज़रूर जलाइए। इससे क्या होता है, घर से नेगेटिविटी भी जाती है और जो मक्खी मच्छर जो कीड़े मकोड़े आपके घर में होते हैं वो भी भाग जाते हैं। तो बस हमने काली मिर्च और लौंग को दरदरा कूट कर इसमें डाल दिया है। उसके बाद हमें अगली इंग्रेडिएंट चाहिए ग्रीन चिली, हरी मिर्च। तो फ्रेंड्स इसमें हमें हरी मिर्च का ही इस्तेमाल करना है। आप इसमें सूखी लाल मिर्च या पाउडर का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि जब आप इसे जलाओगे तो जो सूखी लाल मिर्च होती है, जो लाल वाली पाउडर होती है ना, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है, उससे पूरा घर आपका परेशान हो जाएगा।
प्लस कई लोग को इससे एलर्जी भी हो जाती है। इसीलिए आप ना हरी मिर्च का ही इस्तेमाल करें, एक या दो जैसा आपको लगे। मतलब बड़ा बत्ती बना रहे हैं तो ज़्यादा लगेगा, छोटा बना रहे हैं तो मैंने एक से ही डाला है। उसके बाद लास्ट में आपको डालना है कपूर। कपूर फ्रेंड्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग एक हमारे पास चीज़ है जिससे कि ना मक्खी मच्छर बहुत जल्दी भागते हैं। अगर आप इसे डेली अपने घर में जलाते हो तो आप देखोगे घर में मक्खी मच्छर नहीं आएंगे। प्लस एक नेगेटिविटी घर में, एक सॉरी एक पॉजिटिविटी घर में आती है और नेगेटिविटी बाहर जाती है। तो मैंने इसे क्रश करके डाल दिया है। आप ये गोल वाला था, बहुत इजीली क्रश हो जाता है। इसको डालने के बाद अब हमें इसकी बना लेनी है एक पोटली, ठीक है। तो इसकी पोटली बनानी है और हमें चाहिए एक मिट्टी का दीपक। ये मिट्टी का दीपक देख रहे होंगे आप, ब्लैक हो गया क्योंकि मैं इसे बहुत बार इसको जलाती हूँ और इसकी जो सुगंध होती है फ्रेंड्स, इसकी सुगंध बहुत अच्छी होती है। प्लस जो मक्खी मच्छर होते हैं वो भी भाग जाते हैं और इससे किसी लोगों को किसी का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। तो ये पोटली बना लिया। अब इस पोटली को हम इस दीपक में रख देंगे, ठीक है। अब इसके बाद हमें चाहिए सरसों का तेल। सरसों का तेल बहुत अच्छा होता है फ्रेंड्स, इससे जो बत्ती आप जलाओगे ना वो काफ़ी पावरफुल होगी। तो कोशिश करिए सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करने का, ठीक है। तो बस इसे हम अच्छे से बना लेंगे एक बत्ती की तरह, ताकि हमें इसे जलाने में कोई भी परेशानी ना हो। थोड़ा सा ऑयल भी आप इसमें डाल सकते हैं, ठीक है। फ्रेंड्स ये जो बत्ती जलाओगे ना, जलाते समय थोड़ा सा दिक्कत होगा। इसके लिए आपको क्या करना है ना, कपूर को क्रश करके ऊपर से डाल देना है, क्योंकि थोड़ा मोटा है तो थोड़ा जलने में दिक्कत करेगा। इसीलिए जब आप कपूर का पाउडर करके डाल दोगे ना तो ये बहुत अच्छे से जलेगा और कुछ देर तक जलने के बाद इसमें से धुआं निकलेगा, जो धुआं अपना काम अच्छी तरीके से करेगा। ये देखिए जल नहीं रहा था अच्छे से, तो मैंने इसमें थोड़ा सा क्रश करके कपूर डाल दिया है और उसके बाद हम इसे जला लेंगे। फिर आप देखोगे बहुत अच्छे से ये जल जाता है। तो इस तरीके से जलने के बाद आप अपने पूरे घर में इसे घुमा दीजिए, किचन में, ड्राइंग रूम में, बेडरूम में, बालकनी में। अगर आप प्लांट्स वगैरह रखते हैं, गार्डन है, तो उस एरिया में भी हर जगह आप इसको जला दीजिए ताकि इसका जो धुआं है वो हर जगह फैले। आप ये अगर डेली करोगे ना तो ये और भी ज़्यादा आपके लिए इफ़ेक्टिव होगा और बिल्कुल भी आपको मक्खी मच्छर नहीं लगेंगे। बहुत ही अच्छा ये घरेलू जुगाड़ है, घरेलू नुस्खा है, इसे आप ज़रूर से ट्राई करना। तो इस तरीके से जला के सब जगह घुमा के फिर आप इसे एक जगह रख दीजिए। ये जलेगा, जलने के बाद लास्ट में धुआं निकलेगा जो कि मच्छर भग, मच्छरों को भगाने के लिए बहुत यूज़फुल होता है। तो आई होप आपको ये रेमेडी पसंद आई होगी और इस रेमेडी से फ्रेंड्स किसी को कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इसे ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना कि आपको इससे क्या फ़ायदा हुआ है। मुझे तो इससे बहुत फ़ायदे होते हैं और मैं इसे ज़रूर जलाती हूँ। हफ्ते में कई बार मैं इसे यूज़ करती हूँ, जलाती हूँ। और कपूर को आप डेली अपने घर में जलाइए। कपूर जलाने से ना बहुत अच्छी खुशबू भी आती है और मक्खी मच्छर भी भागते हैं। तो इस तरीके से आप इसे पूरे घर में घुमा दीजिए और घुमाने के बाद फिर आप इसे एक जगह आप कहीं भी रख दीजिए, जिससे इसका जो धुआं है वो चारों तरफ फैलेगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो like, share, comment and subscribe. Thank you so much for watching. Bye bye and take care.